तो कैसे आप सभी आशा कि आप सब लोग अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में हम काफी इंट्रेस्टिंग टोपिक डिसकस करेंगे आज की इस वीडियो में जानेंगे अगर कोई फाइन नहीं करता है तो उसकेस में उसको इंपरिजन्मेंट हो सकती है ठीक है तो इसमें में जानेंगे यकल्गे-षच्छ से लेकर के सेक्षन सैवेंटी तक यह सेक्षन जाने गें जिसमें आट शक्षन इंक्लूड होते हैं नोन-पेमेंट और तो इसके बारे में बात करता है कि अगर कोई पर कोड के थूप फाइन लगा दे गया तो इसमें उसके ओपर कितना लगा जाएगा तो इसके अपर अनलिमिटड फाइन लगा जा सकता है लेकिन वह अगर वह एकसर्ण नहीं होगा उसके ओफेङंन इसले टेट जो भी उसने ऑफएन्स कमिट किया है तो उसकी इंक प्रफाइन लगाए गया है वह एकसर्ण नहीं होगा ठीक है माल लिजिये अगर कोई रिख्षय वाला है उसकी मंतली इंकम है 10,000 रुपीज तो उसकेस में उसकी इंकम को देखा जाएगा कि वो कितने इंकम कर रहा है ठीक है उसकी standard of life कैसा है ठीक है और मान ली जाकर कोई परसन वन लाग रुपीज पर मत कमाता है तो उसका उसके साफ से उसके तो उसके उपर लगा जाएगा तो शॉर्ण किसी परसन कोई है तो उसके उपर इंपर समय कर दिया गया और उसको उसके उपर फैन भी लगा दिया गया है? कब दोनों नवी नभा और है रोट फैन लगाएं गया है। तो उसके उसके उपर कर दिया जाएगा उसके सेंटेंस को ठीक है या फिर सको जो इंपर्जिन में हुई है उसको भी कम्यूटेशन कर दिया जाएगा जैसे कि अबने लास्ट वीडियो में डिसकस के था कम्यूटेशन के बारे में ठीक है और जो आगे के फर्दस्प्रोविजन है जो सेक्षन 65 यह बता रहा है कि limit to imprisonment for non-payment of fine मतलब कि कितनी limit होगी अगर fine pay नहीं किया जाता है non-payment of fine ठीक है वें imprisonment and fine available और कब उसको imprisonment दिया जाएगा अगर fine available है तो तो इसमें एक आ गया कि the offer ने to be imprisonment in default of fine उसको imprisonment डाल दे जाएगर वो default हो जाता है fine चैनलोड एकसीड वन फॉर्थ तो इसमें एक आ गया कि section 65 में अगर वो fine पें नहीं करता है जितनी भी उसको punishment हुई है ठीक है तो यहां पर यह बताए गया कि जितनी भी उसको punishment हुई है माली जोसके एक साल की punishment हुई है तो एक साल की punishment का one-fourth उसको fine-imposed कर दे जाएगा मतला कि उसके इंप्रेजमेंट में डाल दे जाएगा उसको one-fourth अगर वो default होता है अपने fine से अगर वो fine pain नहीं करता है तो उसके पर one-fourth उसको imprisonment में डाल दे जाएगा उसके एक साल का one-fourth कितना हो तो एक साल उसके व्यतीत होने जैसा कि अगर किसी ओफेंस में मान लीजिए को एक साल के साल स़ उद्ट साल मालीजिए दो साल है तो उसको 2 साल है मैकशिममाप commitment वह देखा जाएगा तब जाम फोर्ट उसको से ठीक है परनिंसे पड़ अगर फाइं नहीं कर रहा है तो उसके पर दुबार से बानेशन सक्ता है कि यह बताने की कोर्श कर रहा है कि अगर फैन देने से तो उस case में उसको कितने टायम तक उसको में डालेजाएगा अगर वो डीफोल्ट होता है उसके जो पहले वाले जो सको मिलिया साथ के साथ いきます अशाओंस мृष स्लीक्ति व्ह तो ऊइस होनद मिल आ है ठीक है और या फिर उसके फैंसे लेटड जो भी उसको इंप्रेजिनमेंट फैंसे लेटड जो भी उसको पशाइन से लेटेड तो उसको कुछ नहीं काम करा जाता ठीक कर लाता है तो यह 66 बताता है ठीक है तो उसको कितनी होगी कि सिंपल होगी ठीक है और जो सेक्शन 67 है IPC का उसमें बताएगा कि इंप्रिजमें फोन नेंट नोन पेमेंट ओफाइन वेन ओफाइन तो सेक्शन 67 यह बताने की कोचिस कर रहा है कि अगर किसी परसंड के ओपर किसी ओफैंस में ओनी फाइन लगाया था उसके उपर उसको साथ में नहीं दी गई थी उसके पस सिर्फ फाइन इंपोस्ट किया ग तक का 50 रुपे तक का बताने की कोचिस कर रहा है अगर किसी परसंड ने के ओपर फाइन इंपोस्ट किया था कब तक का 50 रुपे तक का मतलक भी 50 रुपे तक का उसके उपर फाइन लगा गया था अगर वोस्ट में दाला घाएं तो 30 ब pawn रो रहा है तो उसके कितना भी हो सकता है हजार जौज़ार एक Lac contar भी हो सकता है तो उसको 6 मिने के लिए डाले जाएगा तो यहां पर एक किसम से यह बता है ओगा है कि किस इसकेल में कितना इंवेंट है ठीक है 50 ат भी आ से लेकर होगा पचास creat ugen कसके प्रफाइन लगा एगर वो default हो जाता है तो थो उसकेस में उसको 2 मेंदे के लिए डाले जाएगा पचास से लेके सो रिपे तक का उसके पर फाइन लगा गया है वह डिफोल्ट होता है पेवेंट फाइन देने से तो उसको चार मिने के लिए जेल में डाले जाएगा ठीक है तो यहां पर सिर्फ ओनली फाइन की बात की गई है अगर किसी को हैं इंप्रिशन्मेंट टू टार्मिनेट और पेवेंट ओं मतलब की जो उसको इंप्रिशनमेंट दी गई है फाइन पे कर देता है ठीक है अगर लिए उसको एक साल की उसने 50 युपे तक को उसने फाइन पे नहीं किया था तो उसको सज़ा होगी तो अगर वह 50 रुपे को इसको count के जाएगा उसको कितने imprisonment रह गी है और उसको कितना fine award करना ओर तो उसको fine देना ओर 25 रुपए ठीकिए ठीकिया उसने आदी punishment imprisonment काट चुका है और आदी उसकी रहेगए है तो इसाव से उसको count के जाएगा ठीक है उसमें Counting होगी कि कितने कितना कितना उसको fine तो यहीं बतायागा है section 68 में ओर जो जो 69 इसमें भी बात किया तर्मिनिशन ओफ इम्परिजनमेंट ओन पेमेंट ओफ पाइन तो 68 इसकी इंपरिजनमेंट को टर्मिनेट कर देजाएगा अगर वो पेमिट कर देता है तो फाइन की ठीक है और 69 भी यही बात कर रहा है लेकिन 69 में बताएगा कि अगर इन पार्ट अगर वह फाइन पे करता है माल लीजे उसको देता है अपने को माल लीजे उसको छे मेने के सजा हुई है ठीक है तो प्रोपोर्शन बेस पर प्रोपोर्शन बेशित करें ठीक उसके पनाह 10 तो उसकी जो इंपरिसमेंट को टैन देंगे इन पार्ट अगर्व प्रोपोर्शणली बेस पर फाइन पे कर रहा है तो कोई दिक्टत नहीं है इसके इंप्रेशन को टेमिनेट कर दिया जाएगा ठीक है और जो stextion 70 है बात कर रहे है कि जो फाइन है जो लिवाइबल है जिस परसन से लेना है तो उस परसन से छे साल के अंदर एंदर उससे फाइन लेना होगा ठीक है ओव दिरिंग की Impresslement जो भी उसको हुई है During the imprisonment माल लीज़े अगर किसी परसन को 10 साल की imprisonment हुई है ठीक है और उसको fine देना था 1,00,00 रुपे ठीक है अगर वो fine छे साल के अंदर नहीं देता है ठीक है तो उस person के ऊपर fine impost का जो imprisonment है in default of fine उसको एक्सीड कर दिया जाएगा जैसे कि मैंने स्केल उपर बताया है कि किसे साब से वन फोर्थ और सो से तक पचास रुपे तक का ठीक है तो यह हमने जो पर इसकेल पड़ा है कितनी उसको पनिश्मेंट होगी वन फोर्थ जैसे कि हमने बात की थी तो उसी साब बतात कर रहा है और अगर उसके परसंट जो आला गया था इंप्रिवरिंग topics हो जाती है उसे कि परसंट करना था थिक है तो ऊसकी के से रिकावर किया जाएगा वो फाइन वो डिश्चार नहीं होगा क्चे बाद भी इसको डिश्चार नहीं कि जाएगा व्योबु लेकिन जो उसके लीगल है रहे हैं चैंक है तो उसके में को लेटे नहीं जाएगा कर उसको लिबि कटेंगे अचैसे कर रह रहे थी लेकिन उसको प्रसिक नहीं कर दो रहे कर रहा है लेकिन उसको डिश्चान की पाट इसान नहीं होगा ड़क के बाद भी तो यह section 70 बात कर रहा है तो आज की इस वीडियो में हमने अच्छे से जान लिया है कि अगर कोई person fine pay नहीं करता हैं तो उस case में उसको कितनी सजा होगी और कैसे होगी कि और कोड पास कितनी पावर है ठीक है तो आज हमने जान लिया है यही ठीक है तो आज की इस वीडियो में इतने ही था अब हम आपनी नेक्स वीडियो में